स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। आज हमारे पास है Maruti सुजुकी Swift. ये हमारे पास जो है Swift का VXI optional variant है मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर। आज के इस वीडियो में जो हम डिटेल में बात करने वाले हैं इस ऑप्शनल वेरिएंट के बारे में कि ये ऑप्शनल वेरिएंट आपको क्या कुछ जो है ऑफर करता है, क्या आपको इसकी जो है प्राइसिंग देखने को मिलेगी, सारी चीज़ों के बारे में जो है वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। साथ में एक चीज़ और बता देता हूँ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, ये हमारा जो VXI optional variant है ये VXi से आपको ऊपर देखने को मिलता है और ZXi से जो है नीचे आएगा। तो देखते हैं क्या कुछ जो है ऑप्शनल वेरिएंट एक्स्ट्रा आपको ऑफर करता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। सबसे पहले मैं आपको जो है इस नए ऑप्शनल वेरिएंट की जो है चाबी दिखाता हूं, फिर बात करते हैं इसके ex-showroom प्राइस के बारे में, एक्सटीरियर में आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा और उसके बाद चलेंगे इसके इंटीरियर की तरफ। और एक चीज आप फ्रेम में देख ही पा रहे होगे, ये हमारे पास जो Swift है वो इसके रेड कलर के अंदर है, जिसके अंदर कंपनी ने जो है इसको लॉन्च किया था जब टॉप एंड वेरिएंट अनवील वगैरह हुआ था। बाकी आप बताओ आपको ये रेड कलर जो है Swift के ऊपर कैसा लग रहा है, जब तक मैं आपको जो है इसकी चाबी दिखाता हूँ। चाबी आप देख लो, ऐसी कुछ आपको जो है यहाँ पे चाबी देखने को मिलेगी। टॉप एंड वेरिएंट में भी बिल्कुल सेम चाबी आती है। सामने की तरफ आपको दो बटन्स मिल जाते हैं, पीछे आपको जो है सुजुकी का लोगो दे रखा है और जो अपनी दूसरी चाबी है वो भी आपको डिट्टो यहाँ पे जो है सेम देखने को मिलती है। तो पहला फर्क तो ये है अपने इस VXi से, अगर आप VXI optional की तरफ जा रहे हो तो चाबी आपको टॉप एंड वेरिएंट वाली यहाँ पे देखने को मिल जाती है। बाकी रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह भी आपको देखने को मिल जाता है। तो चाबी में पहला फर्क है। उसके अलावा अब बात करें इसके ex-showroom प्राइस के बारे में, तो ये वाला वेरिएंट आपको कॉस्ट करने वाला है सात लाख सत्तावन हजार ex-showroom. ऑन रोड के लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, साथ में मैं जो है आपको डीलरशिप की कॉन्टैक्ट डिटेल्स मेंशन कर दूंगा। तो अगर आप कॉल करना चाहते हो, आपका प्लान है Swift लेने का, तो डेफिनेटली इसे जो है कॉल कर सकते हो। मैंने आपको प्राइस बता दिया, चाबी दिखा दी और अब स्टार्ट कर लेते हैं कि एज अ ऑप्शनल वेरिएंट अगर आप इसे लेने जा रहे हो तो क्या कुछ आपको अलग मिलता है। आइए सबसे पहले तो मैंने आपको चाबी दिखा दी, अब बात करते हैं देखो फ्रंट से। सबसे पहले तो एक बार आप कंप्लीट फ्रंट का इसका जो है लुक चेकआउट कर लो। सबसे पहली चीज यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सेंटर में आपको जो है सुजुकी का लोगो देखने को मिल जाता है जो कि क्रोम फिनिश के अंदर दिया है। और जो अपनी फ्रंट वाली ग्रिल है वो आपको पियानो ब्लैक के अंदर देखने को मिल जाती है। वो बेस वेरिएंट से लेकर टॉप एंड वेरिएंट तक बिल्कुल जो है सेम आपको मिलती है। तो यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं है। डुअल हॉर्न का जो है आप सेटअप यहाँ पे देख सकते हो, दोनों तरफ आपको जो है हॉर्न दिए गए हैं। नंबर प्लेट लगाने के लिए आपको एक जो है डेडिकेटेड जगह मिल जाएगी, नीचे स्किड प्लेट वगैरह का ऑप्शन नहीं आता है। बट ये जो मटेरियल है थोड़ा सा अलग आपको मिलेगा, अपना रफ मटेरियल है तो स्क्रैचेस वगैरह इतने ज़्यादा नहीं आएंगे। बाकी रेडिएटर ग्रिल आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके अलावा अपने ऑप्शनल वेरिएंट के यहाँ पे बात करें तो देखो यहाँ पे कोई भी फॉग लैम्प वगैरह नहीं आती है, वो सिर्फ इसके टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आती है। इनफैक्ट अगर आप ZXi वगैरह पे भी जा रहे हो तो वहाँ पे भी आपको जो है नहीं मिलती है। उसके अलावा कभी कार खराब हो जाती है, टो करना चाहते हो उसको ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब बात करें अपने हेडलाइट यूनिट की, तो अपने इस ऑप्शनल वेरिएंट के अंदर कुछ इस तरीके की आपको जो है हेडलाइट देखने को मिलेगी। सिंगल प्रोजेक्टर वाला जो है आपको यहाँ पे सेटअप देखने को मिल जाता है जो कि हेलोजन बल्ब के साथ है, आप करंट में देख ही पा रहे होगे। बाकी हाई बीम लो बीम जो है इसी के अंदर आएगी। DRLs आपको यहाँ पर नहीं मिलते हैं इस ऑप्शनल वेरिएंट के अंदर। इंडिकेटर्स आप यहाँ पे देख सकते हो, साथ में पार्किंग लाइट का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर दिया गया है। तो अगर आप फ्रंट से बात करोगे कि ऑप्शनल वेरिएंट के अंदर आपको क्या कुछ मिलेगा, तो नॉर्मली VXI और VXI optional के अंदर फ्रंट में कोई बदलाव नहीं है। मैंने सिर्फ एक जो अभी चाबी दिखाई थी उसका फर्क है।
उसके अलावा प्लेन आपको जो है बोनट देखने को मिल जाता है, कर्व वाली जो है यहाँ पे आपको डिजाइन दी गई है। उसके अलावा सामने की तरफ आपको दो वाइपर देखने को मिल जाएंगे, दो वॉशर जो है आपको यहाँ पे दे रखे हैं। उसके अलावा सिंगल टोन वाला वेरिएंट है, अगर आप चाहते हो तो dual-tone वगैरह का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके लिए आप एक बार जो है वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहाँ पे आपको जो है एग्जैक्ट डिटेल्स वगैरह देखने को मिल जाएंगी। बाकी कट एंड क्रीजेस वगैरह आप यहाँ पे भी देख सकते हो साइड में, ये आप देखो थोड़ा सा अगर आपको दिख जाए। उसके अलावा अपने व्हील्स वगैरह के बारे में बात करोगे तो यहाँ पे आपको VXI optional variant के अंदर स्टील व्हील का ऑप्शन देखने को मिलता है। साथ में व्हील कवर मिलेंगे, वो अभी जो है गाड़ी के अंदर रखे हुए हैं, मैं एक बार आपको दिखा दूंगा। बाकी टायर वगैरह की बात करोगे तो वो मैं आपको बताता हूँ। देखो एम आर एफ के आपको इको ट्रेड वाले जो है जी सी ए वन वाले जो है टायर आपको देखने को मिल जाते हैं। प्रोफाइल और देख लो 165 80 आर 14 14 इंचज़ के जो है यहाँ पे आपको रिम का साइज मिल जाता है। अगर आपको चाहिए, अगर आपको शौक है अलॉय व्हील लगवाने का तो आप एसेसरीज में भी ले सकते हो, और साथ में अगर आप आफ्टर मार्केट जाना चाहते हो तो आफ्टर मार्केट भी जा सकते हो। बाकी तो अगर आप अलॉय व्हील लगवा लोगे ना, एक बार में आपको पता भी नहीं लगेगा कि आपका ये टॉप वेरिएंट है या बेस वेरिएंट है। फ्रंट से सिर्फ फॉग लैम्प का फर्क है, उसके अलावा आप अलॉय व्हील देख लो। बाकी तो ऑलमोस्ट आपको देखो इस साइड से अगर आप देखोगे तो सिमिलर सी ही लगती है टॉप एंड वेरिएंट वगैरह से कंपेयर कर रहे हो। दूसरी चीज, अगर आप अपने ए पिलर वगैरह की बात करोगे, बी पिलर हो गया या सी पिलर हो गया, वो सारे आपको जो है मैट ब्लैक दे रखे हैं। ये आप देखो टेप्ड आउट है, ऐसा नहीं है कि पेंट वगैरह आपको देखने को मिलेगा, ऊपर से अलग से टेप लगा रखे है, जैसे Maruti की कई कार्स में मैंने आपको दिखा रखा है। उसके अलावा अपने ओ आर वी एम की बात करोगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो बॉडी कलर्ड मिल जाते हैं। इंडिकेटर्स आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके एडजस्टमेंट की बात करोगे तो इसको आप अंदर से इलेक्ट्रिकली एडजस्ट और ऑटो फोल्ड दोनों कर सकते हो। और एक चीज़ और चेक कर लेते हैं कि लॉक अनलॉक करने पे ये फोल्ड वगैरह होते हैं कि नहीं, तो ये चीज़ आपको नहीं मिलेगी, आप अंदर से ज़रूर से इसको कर सकते हो। और साथ में बॉडी कलर ही आपको यहाँ पे जो है डोर हैंडल्स मिल जाते हैं, रुका sensor, driver and co driver दोनों साइड आपको देखने को मिलेगा। लोअर गार्निश नहीं आती है, सुजुकी का आप यहाँ पे लोगो देख सकते हो। और पीछे आ जाओगे तो इस वाले पोर्शन को आप देखो, यहाँ पे आपको जो है पियानो ब्लैक का अलग से यूज दे रखा है, वो जो है इसके बेस वेरिएंट के अंदर भी आता है। बट वहाँ पे एक चीज का आपको फर्क मिल जाएगा कि ये वाला जो पोर्शन आप देख पा रहे हो या बी पिलर वगैरह हो गया, ये देखो बेस वेरिएंट खड़ा है इसका, ये आप देखो इसके सारे ही अपने जो पिलर वगैरह हैं वो बॉडी कलर्ड है। इनफैक्ट अगर आप VXI optional की बात करोगे तो यहाँ पे देख लो अलग आपको दिख जाएगा। उसके अलावा यहाँ से फिल करोगे आप इसके अंदर पेट्रोल, सीएनजी अभी भी फिलहाल जो है इसके अंदर नहीं आती है। हो सकता है आने वाले टाइम में, जब मैंने आपको ब्रेजा वाली वीडियो के अंदर बताया था कि Maruti जो है प्लान कर रही है अपने ट्विन सिलेंडर लाने का, तो हो सकता है कि Swift में जब भी आपको सीएनजी देखने को मिले तो वो ट्विन सिलेंडर के साथ ही आए। बाकी देखते हैं क्या रहता है। और पीछे से अगर आप बात करोगे तो पीछे से एक बार आप कंप्लीट कार देख लो, ऊपर नहीं बताया था, ये आप देखो यहाँ पे आपको जो है वायर्ड एंटेना देखने के मिल जाता है। Maruti की बहुत कम कार है, मैंने प्रीवियस वाली वीडियो के अंदर भी बता रखा है कि Maruti जो है पता नहीं क्यों शार्क फिन एंटेना जो है नहीं देती है, जबकि सेम टाइम पे अगर आप Hyundai पे चले जाओगे तो आई टेन वगैरह, एक्स्टर हो गई, ऑरा वगैरह हो गई, उनमें सब में जो है शार्क फिन आपको देखने को मिल जाता है। पता नहीं Maruti ऐसा क्यों करती है। उसके अलावा रियर विंडशील्ड पर डिफॉगर मिल जाता है, वाइपर नहीं आता है इस वाले वेरिएंट के अंदर। LED high mount stop lamp आप यहाँ पे देख सकते हो। और इधर बात करोगे तो सुजुकी का आपको यहाँ पे जो है लोगो देखने को मिल जाता है, Swift की बैजिंग दे रखी है।
और बात करें अपने टेल लाइट्स की तो देखो फिलहाल मैंने ऑन कर रखी है। यहाँ पे आपको जो है सी शेप में जो है एलईडी लाइट्स मिल जाएंगी, ब्रेक लाइट भी आपको एलईडी में दी गई है। इंडिकेटर्स आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि थोड़ा सा स्मोक लुक के साथ है। पूरी की पूरी लाइट जो है आपको स्मोक लुक के अंदर मिलने वाली है। बाकी जो रियर लाइट है रिवर्स करते टाइम जो जलेगी वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। नीचे आ जाओगे तो सेफ्टी रिफ्लेक्टर आप यहाँ पे देख सकते हो। सेफ्टी में चार सेंसर आपको दिए गए हैं। कैमरा नहीं मिलता, एक बार मैं आपको दिखाऊं, देखो यहाँ पे कोई भी आपको कैमरा वगैरह नहीं मिलेगा। कैमरा भी जो है इसके सिर्फ टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आएगा अगर आप ZXi+ पे जा रहे हो। उसके अलावा नीचे से देखोगे तो यहाँ पे आपको जो है इसका मेन एग्जॉस्ट टेल पाइप देखने को मिल जाता है और जो वेल्डेड हुक है वो आपको यहाँ पर दिया है। और एक बार जो है इसका कंप्लीट आप नीचे से सस्पेंशन देख लो, ऐसा कुछ जो है आपको कंप्लीट यहाँ पे सारा सेटअप देखने को मिलेगा। और अब खोलते हैं देखो बूट को। रियर में तो देखो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी, बाकी मुझे एक बार जो है गाड़ी को अनलॉक करना पड़ेगा, मैंने क्योंकि अभी लॉक करी थी आपके सामने। बाकी अब ये वाला बटन अगर आप प्रेस करोगे यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर और दोनों बटन दे रखे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और रिक्वेस्ट सेंसर दोनों दिया गया है। बाकी आप इसे भी यूज कर सकते हो, इस बटन को प्रेस करके आप जो है बूट को खोल सकते हो। बाकी ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पे दिया गया है और अच्छे तरीके से जो है बूट कवर्ड किया गया है। बट एक चीज है कि ये थोड़ा बहुत आपको विजिबल जरूर से होगा, दोनों साइड से आप देख ही सकते हो। Maruti की मोस्टली 90% कार है जिनके अंदर आपको ये थोड़ा थोड़ा सा विजिबल होता है। इनफैक्ट I think Invicto जब मैंने आपको दिखाई थी तो उसमें श्योर नहीं हूँ, एक बार आप बताना कमेंट सेक्शन में कि इन्विक्टो में भी क्या ये चीज़ दिखाई देती है कि नहीं देती है। उसके अलावा इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको पार्सल ट्रे का ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो कि कंपनी की तरफ से आता है। बहुत सही चीज़ है, कई सारी चीज़ें ऐसी हैं इस वाले वेरिएंट के अंदर कि आपको बाहर से कुछ भी लगवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ अलॉय व्हील को छोड़ के। अब बात करें इसके बूट स्पेस की, 265 लीटर्स का आपको जो है यहाँ पे बूट देखने को मिल जाता है, जिसको आप सीट फोल्ड करने के बाद एक्सटेंड भी कर सकते हो। सीट वगैरह में बात करोगे तो बेंच फोल्डिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। और बाकी 3 पॉइंट सीट बेल्ट वगैरह देखो सारे बंदों के लिए आपको देखने को मिल जाती है। एक बार जब अंदर जाऊंगा जरूर से दिखा दूंगा। बाकी इस साइड देखोगे सेम पुरानी वाली Swift की तरह यहाँ पे आपको जो है टूल किट रखने के लिए जो है एक स्पेस दे रखी है। थोड़ा सा निकालने में इसको दिक्कत होती है, बाकी आप यहाँ पे देख लो अगर आपको नहीं दिखा है, यहाँ पे आप टूल किट जो है इसकी फिट कर सकते हो। लॉक कर देते हैं इसको अपनी जगह पे। बाकी इधर देखोगे सेफ्टी रिफ्लेक्टर आपको दे रखा है। और इधर बात करें तो यूटिलिटी का हुक आप देख सकते हो, लाइट वगैरह नहीं आती है। बूट स्पेस के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब एक बार जरा स्पेयर व्हील देख लेते हैं इसका। सबसे पहले चीज़ तो सेम आपको एमआरएफ का इको ट्रेड GCA 1 वाला जो है आपको टायर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर प्रोफाइल की बात करोगे तो प्रोफाइल आपको यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, 165 80 R 14 same size का आपको यहाँ पे स्टील व्हील आपको देखने को मिलेगा अपने स्पेयर व्हील के अंदर। बाकी तो कुछ आता नहीं है, कुछ रह गया हो कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछ सकते हो। एक चीज़ और दिखा देता हूँ, जो अपने हेडरेस्ट हैं सेकंड रो के अंदर वो जो है आपको फिक्स्ड यहाँ पे मिलते हैं, एडजस्टेबल नहीं आते हैं। तो कर देते हैं इसको बंद। बाकी आप बताओ अब तक आपको ये ऑप्शनल वेरिएंट कैसा लगा। अब आ जाएं इस साइड, सो सेम चीज़ आप यहाँ पे देख लो, रिक्वेस्ट सेंसर आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाता है। बाकी बॉडी डायमेंशन वगैरह बिल्कुल सेम है, यहाँ पे कोई फर्क नहीं है। यहाँ पे आपको जो है 3 पॉइंट मीटर की जो है लेंथ देखने को मिल जाती है। और हाइट की बात करोगे तो 1.55 मीटर की जो है यहाँ पे आपको हाइट देखने को मिलेगी। और साथ में अगर आप ग्राउंड क्लियरेंस जानना चाहते हो तो वो भी बता देता हूँ, 165 mm का जो है यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। और दूसरी चीज़ देखो, रनिंग बोर्ड पे प्रोटेक्शन के लिए जो है अलग से एक कोटिंग कर रखी है ताकि गाड़ी में रस्टिंग वगैरह लगने की जो है शिकायत ना आए। अगर आपको नहीं दिखा है तो देखो डिफरेंस आपको जो है क्लोजअप में मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ। यहाँ पे अलग से कोटिंग कर रखी है, ये नॉर्मल अपना जो है पेंट है, बाकी तो कुछ रहा नहीं है। आप बताओ आपको अभी तक जो है Swift का ये VXI optional variant कैसा लगा? मोस्टली मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है एक्सटीरियर में क्या कुछ मिलता है, और बाकी आप बताओ कि आप जाना पसंद करोगे कि नहीं करोगे। और अब चल लेते हैं अंदर की तरफ। देखो एक्सटीरियर मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी, और इसको कर देते हैं बंद और साथ में अपने हैजार्ड को भी बंद कर देते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आप डोर ट्रिम यहाँ पे देख लो, यहाँ पे आपको जो है सिंगल टोन ट्रिम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। साथ में यहाँ पे आपको जो है डोर के अंदर डिजाइन दी गई है, अगर आपको नहीं दिख रही है अब आपको एग्जैक्ट दिख जाएगा। क्रोम फिनिश में डोर लीवर जैसे कि सेम टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आता है। सेम टाइम पे VXi की बात करोगे तो वहाँ पे आपको जो है मैट फिनिश के अंदर मिलता है, तो थोड़ा सा फर्क यहाँ पे भी है। यहाँ पे भी आपको अलग सा जो है डिजाइन दिया गया है, फैब्रिक का आप यहाँ पे यूज देख सकते हो। वन लीटर का जो है बोतल होल्डर आपको देखने को मिल जाएगा। स्पीकर आपको यहाँ पे दे रखा है। ट्यूटर्स जो है इस वाले वेरियंट के अंदर नहीं आते हैं, सिर्फ आपको चार स्पीकर का जो है म्यूजिक सिस्टम देखने को मिलेगा। इंफोटेनमेंट की बात अभी करेंगे, बट उससे पहले वन लीटर का बोतल होल्डर वाली बात मैंने आपको बता दी। साइड में छोटी सी स्पेस मिल जाती है। और इधर बात करोगे तो चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं। ऑटो अप ऑटो डाउन जो है आपको सिर्फ ड्राइवर साइड मिलती है, बाकी की जो है वो नॉर्मल आती है। ओ आर वी एम्स के जो है आपको सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। ऑटो फोल्ड करना चाहते हैं उसका ऑप्शन भी दे रखा है। चाइल्ड सेफ्टी का लॉक है, लॉक अनलॉक करना चाहते हैं उसका ऑप्शन दे रखा है। और बात करें अपने VXI optional variant के सीट्स की, तो यहाँ पे आपको जो है मैनुअल एडजस्टमेंट जो है सीट्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, बट हाइट एडजस्टमेंट जो है नहीं आती है, सिर्फ आप इसका जो है रिक्लाइन एंगल चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आप देखो कोई भी आपको एक एक्स्ट्रा लीवर नहीं मिलेगा, सिर्फ आप रिक्लाइन एंगल जो है इसका चेंज कर सकते हो। बाकी Maruti इंडिया लिमिटेड की नेम प्लेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। टायर में प्रेशर कितना रखना है वो ऑप्शन यहाँ पे आपको दिया गया है। और जो अपनी सीट्स है ना वो जो है सिंगल टोन फैब्रिक अपॉल्स्ट्री के साथ मिलने वाली है। ब्लैक आउट सीट्स हैं, बाकी डिजाइन वगैरह आप जरूर से देख सकते हो। उसके अलावा जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि अपना जो है ये मैनुअल वाला वेरिएंट है, तो तीन पेडल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। डेड पेडल भी आपको यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा बोनट और फ्यूल कैप अगर आप खोलना चाहते हो उसका ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। साथ में auto engine start stop button है, साथ में हेडलाइट लेवलर आपको मिल जाता है। और ये आप देखो इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन भी आपको इस वाले वेरिएंट के अंदर दिया है। तो कई लोगों को जो कीलेस एंट्री चाहिए होती है तो Maruti ने अपने इस VXI optional variant के अंदर ये चीज़ जो है दे दी है। तो कई लोगों को ये चीज़ जो है बहुत अच्छी लगेगी, कईयों को नहीं लग सकती है, कईयों को रिक्वायरमेंट होगी हाइट एडजस्टमेंट सीट्स की, तो ज़रूर है। बाकी अपनी राय जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर कर देना। और उसके अलावा ट्रैक्शन कंट्रोल भी आपको इस वाले वेरिएंट के अंदर देखने को मिल जाता है। और एक चीज़ और ज़रा चेक कर लेते हैं, यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आपको एस आर एस एयरबैग की बैजिंग भी मिल जाएगी। इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको जो है छह एयरबैग देखने को मिलते हैं, A B S C B D, three point seat belt, ये सारे फीचर जो है आपको as a safety standard feature देखने को मिलेंगे। साथ में बेस वेरिएंट से भी आपको जो है छह एयरबैग आ रहे हैं। सो ये जो है बहुत अच्छी चीज़ है कि कंपनी ने जो है अपना ये स्टेप उठाया है। उसके अलावा अंदर आ जाएं और डोर को कर लेते हैं क्लोज।
डोर थर्ड जो है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता सकते हो। और अब कर लेते हैं एक बार इग्निशन को स्टार्ट। सो, सबसे पहले स्टीयरिंग अपना लूज हो चुका है और एसी को कर लेते हैं थोड़ा सा कम। सबसे पहली चीज़ तो ऊपर से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आपको सिर्फ टिकट होल्डर का ऑप्शन देखने को मिलता है, मिरर वगैरह नहीं आएगा। और इसकी बात करो तो यहाँ पे आपको जो है मैनुअल डिमिंग का ऑप्शन दिया है। उसके अलावा हेलोजन लाइट आप यहाँ पे देख सकते हो, माइक के पोर्ट आपको दे रखे हैं। और इधर बात करें तो यहाँ पे आपको मिरर ज़रूर से देखने को मिल जाता है, बट लाइट यहाँ पे भी नहीं आती। सॉफ्ट ओपनिंग के साथ ग्रैब हैंडल आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके अलावा सीट को थोड़ा सा कर लेते हैं पीछे। अब आप सबसे पहले तो स्टीयरिंग व्हील देख लो अपने इस VXI optional variant का। फ्लैट बॉटम आपको दिया गया है, बट लेदर ऐप जो है नहीं आता है। सुजुकी का आपको यहाँ पे जो है लोगो देखने को मिल जाएगा, एयरबैग की बैजिंग यहाँ पे दे रखी है। इधर बात करोगे तो स्टीयरिंग माउंटेड जो है आपको यहाँ पे बटन्स देखने को मिल जाते हैं, थोड़ा सा क्लोजअप में दिखा देता हूँ। अब एक बार जरा स्टीयरिंग की एडजस्टमेंट और चेक कर लेते हैं। सिर्फ आपको टिल्ट का ऑप्शन मिलता है, टेलीस्कोपिक नहीं दिया है। और साथ में अपनी MID की बात करोगे तो जब ये पहली बार लॉन्च हुई थी ना, मतलब VXI variant जब लोगों ने देखा था तो इतना ज़्यादा हल्ला मच गया था इसके ऊपर कि Maruti ने क्या ही कर दिया, क्योंकि पुरानी वाली जो Swift थी उसके अंदर जो अपना बेस वेरिएंट के अंदर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आता था वो इतना बेकार लगता था, सिंगल सुई आती थी, सिर्फ स्पीडोमीटर वगैरह मिलता था। बट इस बार जो है Maruti ने बहुत सही चीज़ करी है। टेकोमीटर आप देख लो, 8 तक की मार्किंग मिल जाती है। स्पीडोमीटर में 220 तक की मार्किंग दे रखी है। बीच में अगर आप बात करोगे तो 4 इंचेस की मल्टी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि टाइम दिखा देती है, गाड़ी कितना चल चुकी है वो देख सकते हो, गाड़ी में पेट्रोल कितना है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। साथ में टॉगल करना चाहते हो उसके लिए बटन दे रखा है। टिपिकल फीचर्स हैं, रेंज आप देख सकते हो किलोमीटर पर लीटर में एवरेज, ये बेसिक सी दो तीन चीज़ें दिखा देता है। उसके अलावा अगर आप रीसेट करना चाहते हो तो वो भी ऑप्शन आपको यहाँ पे जो है दिया है, क्योंकि बहुत सही चीज़ है। बेसिक सी आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है जितनी भी डे टू डे लाइफ में आपको ज़रूरत होंगी। उसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको 7 इंचेस वाला जो है इंफोटेनमेंट देखने को मिल जाता है, जो कि सपोर्ट करेगा वायर कनेक्टिविटी के साथ एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो। वायरलेस नहीं आता है, टॉप एंड वेरिएंट में आपको वायरलेस मिल जाता है और साथ में 9 इंचेस वाला वहाँ पे आता है, बट यूआई वगैरह दोनों की ऑलमोस्ट सेम आपको मिलती है। साथ में दो एसी वेंट्स आप देख सकते हो, हैजार्ड लाइट ऑन ऑफ करने के लिए स्विच आपको दे रखा है। और अगर आप कंप्लीट डैशबोर्ड की बात करोगे तो डैशबोर्ड आप देख लो, सबसे पहले तो ऑल ब्लैक डैशबोर्ड है, तो गंदा होने वाली जो दिक्कत होती है वो चीज़ नहीं आने वाली है। और जो मैंने आपको डोर पे डिज़ाइन दिखाई थी वो सेम डिज़ाइन आपको डैशबोर्ड पे भी मिल जाती है। और कट एंड क्रीजेज इतने ज़्यादा हैं कि आपको स्पोर्टीनेस ज़रूर से अंदर जो है फील होने वाली है। ये एज डिज़ाइन जैसे हो गया, कट एंड क्रीजेज जो है बहुत ज़्यादा दी गई हैं। बाकी आप बताओ आपको ये Swift का नए वाले का डैशबोर्ड कैसा लगा। उसके साथ नीचे अगर आप देखोगे तो ग्लो बॉक्स का साइज आप देख लो, अच्छा खासा साइज मिल जाता है, बट कोड या लाइटिंग में से कुछ भी ऑप्शन नहीं मिलेगा। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ऑटोमेटिक एसी आपको देखने को मिल जाता है, 12V का एक पावर आउटलेट दे रखा है, यूएसबी का पोर्ट मिल जाता है। और साथ में अगर आप फोन रखना चाहते हो तो उसके लिए आपको यहाँ पे जो है स्पेस दी गई है, साथ में चाबी भी आप रख सकते हो, दो कप होल्डर्स हैं। इधर बात करोगे 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन आपको देखने को मिल जाता है, मैनुअल हैंड ब्रेक वगैरह दे रखा है। बट VXI option variant के सबसे बेकार चीज़ जो मुझे अब तक लगी, एक तो सीट वाली तो ठीक है, मैंने आपको बताया कि हाइट एडजस्टमेंट जो है नहीं आती है। दूसरी चीज़ कि यहाँ पे कोई भी आपको आर्मरेस्ट वगैरह का ऑप्शन भी नहीं दिया है, जबकि सेम टाइम पे टॉप एंड में भी नहीं आता, बट मेरे हिसाब से देना चाहिए था।
उसके अलावा एक जो है बोतल होल्डर आप यहाँ पे देख सकते हो। सो फ्रंट में अगर आप बात करोगे अपने इस ऑप्शनल वेरिएंट की, तो मेरे हिसाब से जो प्राइस आप इसके ऊपर पे कर रहे हो, बहुत बढ़िया डील जो है ये आपके लिए हो सकता है मेरे हिसाब से। तो जो बंदा VXi पे जा रहा है उसको VXi optional जो है ज़रूर से कंसिडर करना चाहिए, बहुत बढ़िया डील जो है इसके लिए होगी। उसके अलावा यहाँ पे आप देखो, मुझे बहुत पसंद आया कि इस बार जो है Maruti ने यहाँ पे डोर हैंडल दिए हैं। पुरानी वाली Swift के अंदर तो मुझे बहुत ही ज़्यादा बेकार लगते थे। बाकी अंदर चलें, सबसे पहले तो आप डोर ट्रिम देख लो, सेम आपको जो है सिंगल टोन ट्रिम देखने को मिलती है, सारी चीज़ ऑलमोस्ट सेम है। पावर विंडो का स्विच आप देख सकते हो, सेम डोर लीवर है। उसके अलावा चाइल्ड सेफ्टी लॉक दिखाऊं तो वो आप यहाँ पे देख सकते हो, सेम वन लीटर का बोतल होल्डर आपको यहाँ पर दिया है। तो ये सारी चीज़ें ऑलमोस्ट आपको यहाँ पे जो है रियर में देखने को मिल जाती हैं। और जो अपना व्हील कवर है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, इसको कर देते हैं थोड़ा सा साइड। और टूल किट वगैरह जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। आप देखो स्पेस के बारे में बात कर लेते हैं। ये वाली सीट मैंने पूरा पीछे कर रखी है, जैसे मैंने आपको आगे बताया था, फिर भी आप देख लो इतना स्पेस आपको फिर भी मिल जाता है। बट पॉकेट वगैरह नहीं मिलती है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिल जाते हैं फ्रंट वाले। और इधर देखोगे तो यहाँ पे पॉकेट आपको ज़रूर से दी गई है। और अब कर लेते हैं डोर को क्लोज। डोर थर्ड आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता सकते हो। और एक और चीज़ नोटिस कराता हूँ, देखो यहाँ पे इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको हाइट एडजस्टमेंट जो है नहीं मिलती है सीट बेल्ट के अंदर अगर आप बात करोगे। साथ में सॉफ्ट ओपनिंग के साथ ग्रैब हैंडल आपको दिया है, कोटुक भी नहीं आता आपको इसके अंदर। सेम ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो कुछ चीज़ें हैं जो कॉस्ट कटिंग की गई हैं, बट रिक्वायरमेंट वाली चीज़ों की बात करोगे तो अपना ये VXI optional variant बहुत सही है। सात लाख सत्तावन हज़ार रुपये में आपको ये सारे फीचर मिल रहे हैं। मेरे हिसाब से तो बेस्ट है, क्योंकि जो इसका VXI variant आता है ना, उसके अंदर मुझे सबसे ज़्यादा जो दिक्कत लगती है एक तो चाबी, मतलब चाबी इतने मंदे टाइम वाली उसके अंदर दे रहे हैं और साथ में जेब में रखते टाइम वो चुभती भी इतनी ज़्यादा है। क्योंकि मेरे पास Maruti की एक गाड़ी पहले भी रह चुकी है, जो अगर आप पुराने टाइम से होंगे उन लोगों को पता होगा, मेरे पास ऑल्टो थी पुराने टाइम वाली, उसके अंदर जो चाबी थी बिल्कुल सेम वैसी चाबी आज भी देती है Maruti, तो वो थोड़ी सी दिक्कत करती थी। बाकी तो मैंने आपको सारी चीज़ें बताई। उसके अलावा जो सेंटर कंसोल है उसमें कुछ भी नहीं आता, सबसे पहली चीज़ सिर्फ बोतल होल्डर आपको दिया गया है। और जो टनल है वो भी थोड़ा सा ज़्यादा है, तो तीन बंदों को बीच में जो है थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, दो बंदे कंफर्टेबल होंगे। और बीच में अगर आप बच्चा बैठा रहे हो थोड़ी बहुत देर के लिए तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। उसके अलावा थ्री पॉइंट सीट बेल्ट वाली बात मैंने आपको बता दी थी, साथ में सीट बेल्ट की जो वार्निंग है वो भी ऐड हो चुकी है। और इसको अगर आप निकाल दोगे तो अगर आपको नहीं दिखा है तो देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, अपनी MID में जो है लाइट ऑन हो चुकी है। मैं एक बार थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाता हूँ। देखो इस साइड से अगर आपको नहीं दिखा है, एक सेकेंड, अब आप देखो, देखो वार्निंग लाइट ऐड हो चुकी है। और अगर मैं सेम टाइम पे अगर सीट बेल्ट को लगाऊंगा, आप आ, देखते रहना, आपको तब आइडिया लगेगा। ये आप देखो लाइट जो है गायब हो चुकी है और दोबारा खोल देंगे, ये आप देखो सीट बेल्ट की वार्निंग ऐड हो गई ना, ये आपको दिख रहा होगा अपनी MID पे। तो ये थोड़ा सा फर्क है, चाहे बंदा बैठा हो या ना बैठा हो, अगर सीट बेल्ट नहीं लगी है तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी दिक्कत जो है आने वाली है। बाकी मैं इसको वापस से लगा देता हूँ और कर लेते हैं अपने कैमरे को नॉर्मल।
बाकी तो कुछ रहा नहीं, आर्मरेस्ट वगैरह नहीं आती है इसके अंदर। बाकी आप बताओ कुछ रह गया हो कमेंट सेक्शन में अगर आप पूछना चाहते हो। मैंने ऑलमोस्ट आपको सारी चीज़ें बताई हैं डिटेल्ड में कि क्या कुछ जो है VXI optional variant offer करता है। बाकी अगर आप किसी के साथ इसका कंपैरिजन भी देखना चाहते हो, जैसे बलेनो Swift का या Swift के किसी वेरिएंट का, कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं ज़रूर से प्लान करूंगा। अब देखो इसका बोनट और उठा लेते हैं, इंजन को तो कर देते हैं बंद। इंजन के बारे में और कुछ चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ कि इंजन में आपको क्या कुछ जो है देखने को मिलता है। वैसे तो जो बंदे Swift को देख रहे होंगे उन्हें पता होगा, बट कोई बंदा प्लान बना रहा है तो उसके लिए बता देता हूँ। देखो सबसे पहले आपको इंसुलेशन ज़रूर से देखने को मिल जाती है। और इंजन की बात करोगे ना तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आपको जो है नए सीरीज़ वाला इंजन देखने को मिलता है। जेड सीरीज़ का इंजन है, जो कि बाहर अगर आप इंटरनेशनली बात करोगे तो Swift के अंदर हाइब्रिड का ऑप्शन आता है, बट Maruti ने इंडिया के लिए क्या किया है कि हाइब्रिड हटा दिया है। ऑप्शनली मेरे को मालूम है कि Swift के इस वाले इंजन के साथ आपको सीएनजी ज़रूर से देखने को मिलेगी, ऐसा हो ही नहीं सकता कि Maruti अपनी Swift के अंदर सीएनजी ना दे। हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि जब भी सीएनजी इसके अंदर आएगी तो ट्विन सिलेंडर ही आपको देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ मैंने आपको एक्स्ट्रा बता दी है, तो कोई बंदा सीएनजी लेने की सोच रहा है तो कुछ दिन रुक जाना, आपको सीएनजी जरूर से देखने को मिलेगी। साथ ही में जेड सीरीज वाला इंजन है जैसे मैंने आपको बताया, तो थोड़ी सी पावर और टॉर्क में आपको यहाँ पे कमी देखने को मिलेगी। और साथ में थ्री सिलेंडर है, वन पॉइंट टू लीटर का ही है बट थ्री सिलेंडर हो चुका है। पावर वगैरह में फ़र्क बता देता हूँ, यहाँ पे आप, आपको जो है एट्टी वन बी एच पी की जो है पावर देखने को मिलती है और एक सौ ग्यारह एन एम का जो है टॉर्क देखने को मिलेगा, जो कि पहले अगर आप के सीरीज वाले की बात करोगे फोर सिलेंडर के अंदर जो आता था वहाँ पे आपको एट्टी एट बी एच पी की पावर मिलती थी और एक सौ चौदह एन एम का जो है टॉर्क मिलता था। तो पावर और टॉर्क में थोड़ा सा फ़र्क है। बाकी Maruti का कहना है कि उन्होंने जो है इस बार थोड़ी सी गाड़ी में जो है वेट ऐड किया है। अब कितना ऐड किया है कितना नहीं वो तो जब इसका टेस्ट रिजल्ट वगैरह आएंगे तब पता पड़ेगा। बाकी वॉशर फिल करना चाहते हैं उसका ऑप्शन आपको दिया है, उसके अलावा कूलेंट फिल करना चाहते हो उसका ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। और नीचे से पूरी ही कवर्ड है, ऐसा कहीं भी आपको नहीं लगेगा कि ये नीचे से खाली है, क्योंकि कई लोगों की शिकायत थी पुरानी वाली Maruti बलेनो कई गाड़ियाँ थी Maruti नीचे से ओपन छोड़ दी थी, उन्होंने जो है ध्यान दिया इस चीज़ पे और पूरा कवर्ड दिया है आपको। बाकी अगर आप ऑयल डिप की बात करोगे तो ये आप देख लो, यहाँ से आप इसका इंजन ऑयल का लेवल चेक कर सकते हो। बाकी तो मैंने आपको सारी चीज़ बता दी, एक चीज़ रह गई थी एवरेज और बता देता हूँ। यहाँ पे कंपनी का कहना है कि उन्होंने एवरेज पे काम किया है। अब जो है कंपनी क्लेम कर रही है पच्चीस पॉइंट छः का एवरेज, इसके सत्ताईस लीटर के पेट्रोल टैंक से रियल लाइफ में कितना आता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता सकते हो। और एक चीज़ और अगर आपको नहीं दिखी है ना, ये चीज़ देखो यहाँ पे, अगर मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाऊँ, ये लोगो बताओ और साथ में लिख भी रहा होगा, अगर नहीं दिख रहा है तो लो अब आपको दिख जाएगा। देखो क्लियरिटी में मित्सुबिशी से मुझे ऐसा लग रहा है कि पार्टनरशिपिंग में जो है Maruti ने ये पार्ट लिया है। B S six phase two compliant है तो उसका कोई फिल्टर वगैरह ज़रूर से है कि इसको मॉनिटर वगैरह करने के लिए उन्होंने वहाँ से जो है सोर्स किया है। बाकी हाइड्रोलिक क्लच वगैरह आपको देखने को मिल जाती है। सीएनजी में जब भी आएगी तो आप चैनल को फॉलो करके रखना, सब्सक्राइब कर लेना। जब भी Maruti जो है सीएनजी के अंदर लॉन्च करेगी तो सबसे पहले वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। तो अगर आप वीडियो ऐसे ही और देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना। तो कर देते हैं आज की वीडियो के एंड। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे किसी और नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर सकते हो। सो वीडियो देखने के लिए आपका थैंक यू सो मच.